नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ziva Study पर। तो मैं आपको अभी बताऊंगा कि काउंसलिंग कब तक होगी और कितनी कट ऑफ रहेगी। मैं मेरे खुद की जो पिछली बार की काउंसलिंग के जो पेपर है वो सारे दिखाऊंगा, कैसे क्या उनसे डॉक्यूमेंट कैसे क्या होता है वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, मेरी पिछली बार की दो साल की बीएड है दो हज़ार उन्नीस की, वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले मेरा रिजल्ट आप देख सकते हो। ठीक है, मैं सब कुछ आपको आराम से एकदम डिटेल से बताऊंगा। कितनी कट ऑफ, कट ऑफ का मैं कई बार बता चुका हूं, हर वीडियो में बता चुका हूं कि कट ऑफ कोई भी फिक्स नहीं रहती। आप ढाई सौ नंबर है तो भी काउंसलिंग में भाग लीजिए, क्या पता आपका एडमिशन हो जाए। दो सौ सत्तर है तो भी भाग लीजिए, तीन सौ बीस है तो भी भाग लीजिए, चार सौ है तो भी भाग लीजिए। हाँ, हो सकता है इस बार क्या है लॉकडाउन की वजह से और एग्ज़ाम लेट होने की वजह से सभी क्या पढ़ कर गए हों तो थोड़ी सी कट ऑफ हाई रह सकती है। ठीक है, तो देखिए विभाग वैसे कोई जारी नहीं करता कट ऑफ। तो देखिए मैं मेरा खुद का दिखा देता हूँ आगे आपकी क्या प्रक्रिया रहने वाली है। तो ये दो हज़ार उन्नीस पीटीटी दो, दो, दो साल वाली है, उसका मेरा सेम रहती है काउंसलिंग की प्रक्रिया। तो ये मेरी दो साल वाली बीएड का रिजल्ट है, तीन सौ सत्तानवे नंबर आए थे मेरे। वैसे मैं एक भी दिन पढ़ कर नहीं गया था, ठीक है, क्योंकि मैंने किसी से पूछा था कि क्या पढ़े तो उसने बोला था तेरा अपने आप हो जाएगा। तो ठीक है, साइंस से हूँ मैं, ओबीसी से। तो ये देखिए मेरे एक सौ पैंतीस नंबर रीजनिंग में आए थे, एक सौ नौ टीचिंग एप्टीट्यूड में, इक्यासी आए थे जीके में और बहत्तर आए थे हिंदी में, मात्र बहत्तर। ठीक है, तीन सौ सत्तानवे नंबर आए थे मेरे। तो अब देखिए काउंसलिंग में ऐसा रिजल्ट आया है आपका, ठीक है, अभी ऐसा का ऐसा रिजल्ट आया है। फिर देखिए काउंसलिंग में क्या होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो काउंसलिंग में सबसे पहले तो आपको क्या है, पाँच हज़ार रुपये की एक ये रसीद जैसे चालान निकलवाना पड़ता है, ठीक है, चालान कटवाना पड़ता है पाँच हज़ार रुपये का, जो मेरा कटवाया हुआ है आप देख सकते हो। ठीक है, पाँच हज़ार का चालान कटवाने के बाद में आप काउंसलिंग में भाग लेते हो। उसके दो चार दिन बाद में आप क्या करते हो, ये देखिए मेरा काउंसलिंग का जो पिछली बार का है छः जुलाई को मैंने, आप देख सकते हो ऊपर डेट भी आ रही है छः जुलाई, ठीक है, छः जुलाई को मैंने क्या काउंसलिंग में जो पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस जमा कराई थी। और इस फीस के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये फ़ीस अगर आप पाँच हज़ार रुपये फ़ीस जमा कराते हो काउंसलिंग की और आपका एडमिशन नहीं होता तो लगभग चार हज़ार सात सौ या छः सौ रुपये आपके वापस आ जाते हैं, तो आप घबराएं नहीं। और अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो ये पाँच हज़ार रुपये आपके जो फीस है उसमें से माइनस हो जाते हैं, उसमें से घटा दिए जाते हैं। ठीक है, तो ये देख लिया, पहले क्या पाँच हज़ार रुपये का मैंने चालान कटवाया। उसके बाद देखो, उसके बाद में ये देखो मैंने कॉलेज कितनी चूज़ की थी। हालांकि मेरे नंबर तीन सौ सत्तानवे थे, मेरे को पहली कॉलेज मिल गई थी, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने कॉलेज बीस कॉलेज चूज़ की। और आप भी दस पंद्रह बीस कॉलेज चूज़ करना, क्योंकि आपके कोई पैसे तो पाँच हज़ार ही लगने, कहीं कहीं से भी करो। ठीक है, आपको हर सवाल का जवाब देता हूँ मैं इसमें। एक पूछ रहे थे कि, कि सेकंड काउंसलिंग में भी क्या पाँच हज़ार अलग से लगेंगे, तो वो नहीं लगेंगे। ठीक है, मैंने देख लीजिए आप बीस कॉलेज चूज़ की थी। ठीक है, मैं दिखा देता हूँ। मेरे को फर्स्ट कॉलेज मिल गई थी नंबर ज़्यादा होने के कारण, लेकिन फिर भी मैंने बीस कॉलेज चूज़ की थी। मेरे को आराम से पहले तीन कॉलेजों में मिल जानी थी, फिर भी मैंने बीस कॉलेज चूज़ की, क्योंकि फर्स्ट काउंसलिंग में अगर आपने कॉलेज चूज़ कर ली फिर आपका क्या अगर नंबर नहीं आया तो सेकंड काउंसलिंग में आपको बहुत कम चांस मिलेंगे, क्योंकि कई कॉलेज फुल हो चुकी होगी। देखिए मेरा एडमिशन हुआ था फर्स्ट कॉलेज में, कैरियर टी टी कॉलेज जो सुजानगढ़ सुजानगढ़ चूरू में है कैरियर टीटी कॉलेज, यहाँ पर मेरा एडमिशन हुआ था। तो कोई भी अगर आप में से कैरियर टीटी कॉलेज में किसी का एडमिशन होए या फिर चंद्रशेखर कॉलेज में अगर एडमिशन होए, ठीक है, चंद्रशेखर कॉलेज सुजानगढ़ या फिर कैरियर कॉलेज सुजानगढ़ में एडमिशन हो आपका, तो ज़रूर मिलना मेरे से, ठीक है। तो अब देखिए बीस कॉलेज चूज़ की थी मैंने, तो मेरे को नंबर के हिसाब से कॉलेज मिलनी थी, तो हो सकता था मुझे सेकंड मिल जाए, थ्री मिल जाए, फोर्थ मिल जाए, ठीक है। अपवर्ड मूवमेंट का भी बता देता हूँ, अपवर्ड मूवमेंट क्या होता है। माना आपको आठवीं कॉलेज मिल गई, ठीक है, नंबर थोड़े से कम थे, आठवीं कॉलेज मिल गई। अब आप चाहते हो कि यार ये तो बहुत दूर है, थोड़ा इन ऊपर वाली में से कोई मिल जाती तो पास रहता, तो आप फिर क्या है काउंसलिंग खत्म होने के बाद में अपवर्ड मूवमेंट करा सकते हो, जिसमें आपका जो आठ नंबर से ऊपर की कोई कॉलेज है वो मिल सकती है। अपवर्ड मूवमेंट में आप जो आठ नंबर अगर छः नंबर मिले तो छः के ऊपर वाली किसी कॉलेज में अगर सीट खाली है तो वो भी मिल सकती है। तो इस हिसाब से होता है। फिर आपका क्या है नंबर आ जाता है कोई भी कॉलेज है, उसके बाद में आपको बाईस हज़ार रुपये, ठीक है, सत्ताईस हज़ार रुपये फीस होती है, तो बाईस हज़ार रुपये जमा करवाने होते हैं ये वाले। आप देख सकते हो मेरे बाईस हज़ार का चालान ये रहा, ठीक है, क्योंकि पाँच पाँच हज़ार रुपये पहले मैंने काउंसलिंग के समय जमा करवा दिए थे, तो बचे हुए मैंने बाईस हज़ार रुपये फिर चालान कटवा दिया, ये रहा, ठीक है। ये मेरा छब्बीस जुलाई का कटवाया हुआ है, ठीक है। तो काउंसलिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इस प्रक्रिया में, लेकिन इस बार शायद नहीं लगे इतना टाइम, क्योंकि वैसे भी बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो चुका है, ठीक है। ऐसा करके क्या होती है काउंसलिंग होती है, और कट ऑफ कोई फिक्स नहीं रहती, ठीक है, कट ऑफ कोई फिक्स नहीं रहती। आप कितने भी नंबर आए आपके काउंसलिंग में भाग ज़रूर लो, ठीक है। दो सौ नब्बे सत्तर है तो आप ज़रूर लें, ढाई सौ थोड़े ज़्यादा कम हो जाते हैं, तो ऐसे करके आप क्या काउंसलिंग होती है, ठीक है। तो ऐसे सब कुछ प्रोसेस वाइज होगा। और काउंसलिंग की डेट अभी रिलीज़ नहीं है, थोड़े दिनों में रिलीज़ हो जाएगी, एक दो दिन में। और जो बीएड सेकंड ईयर, सॉरी दो साल वाली बीएड है, बीएड दो साल वाली, उसका अभी लगभग रिजल्ट कल या परसों, ठीक है, कल या परसों तक आपका रिजल्ट दो साल वाली बीएड का जारी कर दिया जाएगा शायद, ठीक है। तो बने रहें Ziva Study के साथ, आपको हर चीज़ एकदम प्योर एकदम सही तरीके से बताई जाएगी। तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।